Rajasthan Congress की तेज तर्रार नेता Divya Maderna एक बार फिर से चर्चा में है। वजह अपनी सरकार को घेरना। दरअसल ओसिया से कांग्रेस विधायक ने गहलोत सरकार पर राजनीतिक बदले की भावना से काम करने का आरोप लगाया है। ये पहली बार नहीं है जब Divya Maderna ने Rajasthan में अपनी ही सरकार को घेरा हो। आपको बता दें कि Divya Maderna Congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की करीबी नेताओं में से एक मानी जाती हैं। दिव्या ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान खूब सुर्खियां बटोरी थी, जब यात्रा में चलते हुए उनकी तस्वीर राहुल गांधी के साथ वायरल हुई। वहीं दिल्ली में सोनिया गांधी के साथ उनकी मुलाकात की तस्वीर भी सोशल मीडिया पर खूब छाई रही। मदेरना एक प्रभावशाली राजनीतिक परिवार से ताल्लुक रखती हैं। वो कांग्रेस नेता महिपाल मदेरना और लीला मदेरना की बेटी हैं। उनके दादा परसराम मदेरना दिग्गज जाट नेता थे और मंत्री भी रहे। उन्हें साल 1998 में Rajasthan के मुख्यमंत्री पद का अहम दावेदार माना जाता था। हालांकि वो सीएम बनने में सफल नहीं हो पाए और कांग्रेस आलाकमान ने उनके बजाय अशोक गहलोत को राज्य की कमान सौंप दी। आपको बता दें कि दिव्या ने इंग्लैंड से पढ़ाई की है। उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ नॉटिंघम से इकोनॉमिक्स में पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री ली है। महज 26 साल की उम्र में उन्होंने ओसिया में परिषद चुनाव लड़ा। वहीं 2018 में वो ओसिया सीट से ही पहली बार विधायक बनी। दिव्या ने पिछले साल सितंबर महीने में अशोक गहलोत के करीबियों की बगावत के दौरान मुख्यमंत्री को घेरते हुए कई बयान दिए थे। ताजा विवाद की बात करें तो उन्होंने Rajasthan सरकार के मंत्री और अशोक गहलोत के करीबी शांति धारीवाल पर हमला बोला है। दिव्या ने दावा किया कि उन्होंने Rajasthan विधानसभा में किरोड़ी लाल मीना पर की गई टिप्पणी को गलत बताते हुए निंदा की थी। इसकी वजह से जोधपुर विकास प्राधिकरण ने ओसिया के 44 सड़क प्रोजेक्ट्स को रद्द कर दिया। रिपोर्ट के अनुसार उन्होंने मुख्यमंत्री गहलोत को चेतावनी देते हुए कहा कि ये बदले लेने वाला रवैया बंद किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि यदि मुख्यमंत्री गहलोत ने मेरे क्षेत्र की सड़कों के प्रोजेक्ट्स को वापस नहीं बहाल करवाया तो वो भी मुंह में घास लेकर धरने पर बैठ जाएंगी।